एक business यानि ब्यौसाए क्या होता है, क्या है meaning, क्या है definition और characteristics क्या होती है business की, तो चले start करते हैं, तो सबसे पहले देखे business, यह word जब आप बोलते होंगे business, तो थोड़ा से इसमें क्या आता है, प्रणूसेशन में आता है business, busy, busy रखना, तो यह जो word है, business से derive ही हुआ है, कहां से busy words है, business means होता है being busy यानि doing things, आप कोई न कोई काम कर रहे होते हो, जब आप कोई काम कर रहे होते हैं, आप प्रहाई कर रहे होता है, आप कहते हो मैं busy हूँ, आप कोई दूसरा काम कर रहे होता है आप कहते हूँ, तो business में एक important चीज यह होती है, कि बहुत सारे हमने economic और non-economic एक्तिविटी वाला टॉपिक हमने पढ़ा था नीचे डिस्क्रिप्श्य लिंक पर जागो आप देख सकते हैं कि कौन से एक्तिविटी इजिसके बदले हमें कुछ मिलता नहीं है तो बिजनेस में वह एक्तिविटी इन्वाल्व होगे जिसके बदले आपको कुछ मिलता है त तो business क्या हो गया, economic activity हो गया, economic activity याने कि यहाँ पर जो भी आप काम करेंगे, उसके बदले in return आपको profit होता है, तो ऐसा कोई occupation जो आप perform करते हो, जहाँ पर आपको बदले में in return कुछ मिलता है, वो economic activity होती है, और उसी को हम क्या कहते है, business कहते है, तो business क्या हो गया, business refers to an occupation in which people regularly engage in activities related to purchase, production and or sale of goods and services with a view of earning profit, याने कि जब आप कुसी कोई ऐसे occupation में involved होते है, जहाँ पर आप कोई चीज़ परचेज कर रहे हो, produce कर रहे हो, sale कर रहे हो, या फिर service provide करते हो with view to earn profit, उसी को हम क्या कहते है, business कहते है, अब suppose कि यह जैसे बहुत सारे restaurant होते है, तो restaurant open करके बैठे है, आप उहाँ पर जाके खाना करते हो, तो फृरी में खा कियाते हो, नहीं, आप उसके बदले पैसे देते हो, तो पैसे कमाने के लिए restaurant खोल के बैठे है, और आपको खाना खिलाते है, उसके बदले में profit लेते है, इसकूल में जाते हो, फीस आप सम्मिट करते हो, आप उनके बदले में आपको एजूकेशन मिलती है, सर्विस मिलती है, हाँ पे, एच पी, डेल, अमेजोन, फिलिफकाट, लोकल शॉप से बहुत सारी किराना इस्टोरते हैं, बहुत सारी चीजे हैं, तो जितने भी लोग आप देखते हैं, दुकानदारी जो बाइंग और सेलिंग कर र और उसके बदले आपको पैसा में इन रिटन प्रॉफिट हो रहा है, तो वो चीज बिजनेस कहलाती है, अब बिजनेस में एक इंपॉर्टन चीज है कि प्रोडक्शन से सुरू होता है, कहां पे खत्म होता है, आपने अगर हम गुर्स के केस में बात करें, तो आपने प्रो तो इन डेस्ट्री का काम करती है, बिसनेस के अंदर ही इन डेस्ट्री आगे और इन डेस्ट्री में प्रोडक्शन का काम होता है, तो फूर्बस आप harmonies प्रोडक्शन के इस प्रोडट्चन के अलाबा चिजी किस में जाती हैं, व उसकिए रिजए पर डोमें प्रोड प्रोड़ेवर किया सकता है तो दिलिवर कर देशा क कर दो फुलफिल करने के लिए जा से उनसर नतम भी स्वेज करें ठीश कहों सिरु फूला कहने बिजिनेस नियोे सیک Involving the production and sale of goods and services undertaken with a motive of earning profit by satisfying human needs in society. तो society में जो humans होते हैं, सभी की कुछ ना कुछ need and wants होती है, तो society में जो humans उनकी need and wants को satisfy करके आप जब profit कमाते हो और उनको need and wants satisfy करोगे, उनको कुछ goods दोगे, उनकी needs satisfy होती है और उसके बदले आपको जो है profit होता है, तो वही चीज business कहलाती है, आप कोई भी काम कर रहे हो, वो business है, clear, तो business, कोई भी ऐसी activity, कोई भी ऐसी economic activity, जिसको करने से आपको बदले में profit होता है और human needs fulfilled होती है, वो business कहलाएगा, आप कोई भी काम कर लिजे, जितने भी बड़ी बड़ी company हैं, companies क्या है, वो business ही कर रही है, goods produce करती है, service देती है, आपके need जो है, fulfill होती है, और उसके बदले आप उनको payment करते हो, तो वो business हो गया, Amazon, Flipkart, HP, Dell, Pepsodent, Colgate, जो भी है, जितने भी products आप देखते हो market में, दुकान में चले, सब के सब क्या है, business कर रही है, ठीक है, वो कोई भी free में आपको product नहीं दे रही है, free में आपको कोई छोटा सा छोटा समान भी लेना होता है, तो 5 रुपे, 10 रुपे आपको देना पड़ता है, कि 50% off, 60% off, तो आप यह मान के चले, कि उनको नुक्सान नहीं, बलकि उनको profit ही हो रहा है, उसके बाद जूद भी वो सिल कर रहे है, तो business कर रहे हैं, अब बात कर लें कि characteristics क्या है business की, तो बिजनेस की बात करती है, पहला चीज तो यह होगा है, यानि कि business non-economic activity नहीं है, यानि कि आपने काम किया उसके बदले आपको कोई profit नहीं हुआ, तो फिर business नहीं कहलागा, आप काम किये है, और उसके बदले आपको profit हुआ, तो वो business कहल यह economic activity है, दूसरा production and procurement of goods and services, तो clearly है कि business में आप क्या करते हो, फिर produce करते हो goods and services को, जिसको आप customer तक पहुचा तो customer को consume करता है, और उसकी needs fulfill होती है, हाँ पर production and procurement होता है goods and services का, clear, sale and exchange of goods and services, यह नहीं कि आपने खाली बना के रख लिए आपने घर पे नहीं, आप उसको sale भी कर जा रहे हो, social welfare केरे काम केरे हो, फिर business नहीं कर लाएगा, फिर non-profit organization हो जाता है, तो profit earning business में main aim होता है, clear, business में जो आप activity perform करते हो, economic activity होती है, एक्टिविटी होती है, और profit earning main काम होता है, उसको production and sale up करते हो goods and services का, clear, then uncertainty of return, business में uncertainty होती है, यह नहीं कि आपने कोई business start किया, आज नुक्सान हो जाए, तो किसी बार आपको हो सकता है, कि profit हो जाए, तो uncertainty होता है, fixed return होता है, जैसे कि employee होता है, किसी office में, वो काम करता है, तो उसको पता है, कि हाँ, मैं एक महने काम करूँगा, मुझे इतनी salary मिल जाएगी, fixed है, 30,000, 25,000, जो भी salary उसको मिल जाएगी, लेकि पर business में क्या होता है, business में uncertainty होती है, आपको ही business कर रहे हो, तो किसी महने हो सकता है, आपकी sale ज्यादा हो जाएगी, और हो सकता है, दूसमी महने ही कि आपकी sale कम हो जाए, तो business में return की uncertainty होती है, then element of risk, हाँ, risk इंवाल रहेगा है, तो आपको यहसा काम कर रहे थे, employee छोड़के चले गए आपकी production आपकी product की demand market से खतम होगे तो आपका business ठप हो जाता है बहुत सारी companies बंद हो जाती है बड़ी-बड़ी companies बंद हो जाती है चोटे-चोटे दुकांस आप देखते होंगे shops जो है वो बंद हो जाते हैं तो जो है element of risk यहाँ पर रहता है business में लास्ट, legal and lawful business करने के लिए आपको बहुत सारे acts आपने देख्योंगे company act है, company law है, corporate law है तो बहुत सारे acts है consumer protection act है, बहुत सारे law है जिसको आपको business से follow करना पड़ता है और activities जो भी आप perform करते हैं वो लाफूल होना चाहिए यानि कि law के against नहीं होना चाहिए government ने कोई regulation बनाया है जैसे जो खाने पीने के items आते हैं तो उसमें आप देखिए ISI mark होना चाहिए या फिर FCCI का जो है उसमें mark होना चाहिए, कब बना है, कब expiry है, क्या MRP है, सारी details वहां पर आपको लिए होती है, सारे laws को भी fulfill करना होता है business में तो यह characteristics है कि कि बिजनेस की, economic activity होता है, production, procurement होता है, goods and services का, sale and exchange of goods and services होता है, profit earning होता है, uncertainty of return होता है, risk involved होता है, legal or lawful होता है business तो business यानि कोई भी ऐसी activity जो आपको busy रखती है और उसके बदले आपको profit देती है, वो business के लाएगा, और normally यह production और procurement and production of goods and services पर ही होता है, इसमें यह occupation है, economic activity जहाँ पर production करते हैं, goods and services को हम human narrative fulfill करने के लिए उसको provide करते हैं, उसके बदले हमें profit होता है functions of business organization या फिर scope of business organization, scope का मतलब होता है दायरा, यानि कि क्या-क्या चीज़े involved होती है business organization में, कौन-कौन सी चीज़े include होती है, तो function यानि कि कौन-कौन सी activities जो है business organization में perform की जाती हैं, वो हम यहाँ पर discuss करेंगे तो देखिए किसी भी business organization का जो main motive होता है, वो होता है profit earn करना, the main objective of business organization is to earn profit, अब यह profit earn कैसे होगा business organization में, तो business organization क्या करती है, कोई ने कोई product बनाती है, कोई ने कोई service जो है customer को provide करती है, और उसके बदले वो profit earn करती है, by fulfilling the need and wants of customer through product and service, clear ती, यह concept आपको clear होना चाहिए कि business organization क जो main motive होता है, profit earn करना होता है, clear, और profit earn करने के लिए वो customer की need को, wants को satisfy करते है, product यह service provide करके, अब इस product को, service को बनाने से लेकर customer तक पहुचाने में, बहुत सारे activities जो है perform की जाती है, और वही चीज़ क्या कहलाती है, functions of business organization, यह फिर scope of business organization, clear, this objective is fulfilled by the performing several functions, तो कौन-कौन से important functions है तो सबसे पहला होता है production function, भाई, आपको product जो है customer को provide करना है, तो सबसे पहले आप product को produce तो करोगे, यानि कि वो production function में include हो जाता है, जैसे कि plant location क्या होगा, plant का layout क्या हो गया, production planning and control कैसे करना है, total quality management के function से, inventory control कैसे करना है, कितना raw material रखना है, कितना consume करना है, कब आपको reorder कर यह सारी activities कहां पर आती है, production function में आ जाती है, यानि कि यहां पर main motive होता है कि जो product है, उसको raw material से product में convert करने का जो पूरा function होता है, उसमें जो भी चीज़ें involved होती है, वो सब production function में आ जाती है, तो business organization में एक भी important function क्या हो गया, production function, production से related सारी activities perform किया आती है, उसके बाद है marketing function यानि कि आपने product को बना तो लिया, लेकिन अब जो है customer तक पहुंचाओगे कैसे, retailing, wholesaling, advertising, promotion, यह सारी चीज़ें किस में आ जाती है, marketing function में आती है, उसकी pricing, उसमें sales promotion आप कर रहे हो, different discounts दे रहे हो, तो वो सारी चीज़े marketing function में आ जाती है, तो यहां पे business organization में यह नहीं कि आपने product बना लिया, काम खतम, नहीं, production करने के बाद आपको marketing functions perform करने पड़ते हैं, related to distribution of goods and services, consumer survey करना पड़ता है, कि consumer satisfy है कि नहीं satisfy है, advertising करना पड़ता है, pricing करने पड़ती है, promotion करना पड़ता है, different activities जो है, marketing से related यहां पे आपको perform करने पड़ती है, वहीं पे तीसरा है, important function, that is finance function, finance function कहने का मतलब है, कि आपको business में पैसा कहां से लगाना है, मतलब कि आपको कहां से पैसा मिलेगा, आपको कहां invest करना है, working capital management है, उसको कैसे manage करना है, dividend कैसे distribute करना है, इन सारी चीजों से related, जब आप activities perform करते हो, तो वह finance function में आ जाता है, तो आपने देखा होगा कि हर ज काम जो है perform कर रहा होता है, production department production कर रहा होता है, marketing department अपना advertising promotion और consumer survey कर रहा होता है, finance department होता है, वो financial activities perform कर रहा होता है, कि कहां से पैसे मिलेगा, कहां से loan ले सकते हैं, कहां पर हमें investment करना है, कहां से machinery purchase करनी है, कितने में purchase करनी है, working capital management कैसे करना है, dividend कब distribute करना है, कितना distribute करना है यह साही चीज़ है finance department जो है वहाँ पर वो monitor कर रहा होता है वही पर जो next important function है that is personal या फिर HR function HR function नहीं कि humor source related जो activities perform करते हैं अब production आपको करना है, product बनाना है या फिर marketing करना है या फिर finance के activities को perform करना है तो humor source requirement होगी आपको employees चाहिए होगे तो employee related जो है बहुत सारे activities perform करने पड़ती है उसको भी हम function of business organization रखते हैं जैसे HRP यानि कि पहले तो आप humor source planning करेंगे कि आपको कितना humor source की requirement है उसको plan करेंगे उसको forecast करेंगे, recruitment and selection आप करेंगे advertisement देते हैं, advertisement देकर लोग apply करते हैं पिर आप उनका interview लेते हैं, entrance exam लेते हैं उसके बाद पिर उनका medical examination होता है फिर आप उनको select करते हो उनको फिर training और development provide करते हो, उनकी performance appraisal करते हो industry relation को manage करते हो, उनको different salaries, benefits, benefits provide कर रहे हो promotion, transfer, यह different activities है जो की HRS related होती है और business organization में perform की जाती है तो यह important functions थे, four important functions marketing, production, HRS, finance, उसके अलवा बहुत सारे other functions भी होते हैं जो की business organization में perform की जाते हैं जो rules हो गए, laws हो गए, जो office से related work होते हैं, legal work हो गए after sales services होगी, तो बहुत सारे अन्य functions होते हैं जो की business organization में perform की जाते हैं तो business organization यानि कि एक organization, एक संस्था जहाँ पर लोग मिलकर कोई न कोई business activity perform कर रहे होते हैं जहाँ पर ओ लोग कोई product या service, product बनाते हैं service provide करते हैं customer को और भी profit अन करते हैं तो उसमें बहुत सारी activities perform करते हैं तो यह कुछ important activities थी जो की business organization में perform की जाती है importance of business यानि कि अगर आप economic activity perform कर रहे हो तो उससे क्या फायदा होगा तो सबसे पहली चेज की business को conduct करने के लिए आप कोई service provide करना चाते हैं आप कोई goods जो है manufacture करना चाते हैं तो आपको labor की worker की यानि की human की requirement पढ़ेगी तो उसको हम human resource कहते हैं तो यानि की इससे क्या होगा की employment generation होगा यानि की लोगों को नौकरी मिलेगी अब आप suppose करे कि आप एक entrepreneur हो रहे हैं आप जो है एक business start करना चाते हैं आप कोई product बनाना चाते हैं या mobile बनाना चाते हैं तो mobile बनाने के लिए आपको labor की human resource की requirement पढ़ेगी न यानि की आप लोगों को नौकी दोगे इंजीनियर्स को हो गए accountant हो गए या फिर office worker हो गए इनके लिए आपको human की requirement होगी उनको आप नौकी दोगे उसके बदले उनको आप salary देते हो यानि की employment generation होगा पहली चीज अगर आप business करते हो दूसरी चीज innovations यानि की आप नए-नए product बनाओगे नए-नए चीजे develop करोगे तो business करोगे तभी तो नए चीजे develop होगे अगर कोई business करेगा ही नहीं तो innovations होगे ही नहीं clear तीसरा है revenue generation अब आप जो है worker का use करके कुछ नए product develop करते हो नए services जो है लोगों को provide करते हो तो फिर उससे क्या होता है कि उससे revenue generate होता है भाई customer को बेचोगे ना customer को बेचोगे customer को service provide करोगे तो customer से आपको क्या मिलेगा पैसा मिलेगा तो revenue generate हो रहा है clear अब जैसे ola है ola क्या है ये एक tricky का service ही है तो यहाँ पर क्या होगा innovation idea आया कि हम जो है जिनके पास car नहीं है उनको भी हम car के services provide कर सकते हैं तो ये क्या है innovation है तो revenue इससे क्या हो रहा है कि ola को revenue generate हो रहा है बहुत सारों लोगों को नौकरे मिली हुई है ठीक है तो employment generate हो रहा है तो अब ये सारी business activities की वज़ए से employment generate हो रहा है तो लोगों के पास income आ रहा है innovations हो रहे है नहीं product नहीं services जो है वाँ पर अवगे एवलेबल हो रही है revenue generate हो रहा है तो इससे क्या हो रहा है कि economy जो है वो grow करती है याने कि जो country की economy होती है वो grow करती है जीडिप, gross domestic product वो increase कर रेचरा, national income increase कर रही है तो economic growth हो रहा है because of business आप business परफॉर्म कर रहे हो तो नएने प्रोड़क्ट नएने सर्विसेज प्रॉइड हो रहे हैं इंप्लोइमेंट जेनरेशन हो रहा है रेवेन्यू जेनरेशन हो रहा है तो एकोनॉमी ग्रोग कर रही है next importance है that is improved standard of living यानि कि आपके रहने का तरीका आपके खाने पिने का तरीका क्या है वो improve हो रहा है आपके रहन सेहन का तरीका क्या है improve हो रहा है because of new new technologies नएने technologies आ रहे नएने goods and services आपको जो है मिल रही है तो उसके वेज़ा से आपकी जो standard of living है वो improve हो रही है because of innovations next is supply of goods and services आप आज के टाइम पे आप देख रहे होगे कि आप घर बैठे किसी दूसरे country का product जो है अपने आप पे महँआ सकते हैं तो चाहे वो local product हो चाहे वो national product हो चाहे वो international product हो आप आसानी से घर पर जो है कहीं से भी goods को supply कर सकते हैं और ये क्यों possible हो because of business अगर लोग business नहीं करते तो क्या आपके घर पर जो है समान कहीं दूसरी जगा का आसकता था नहीं आसकता था तो इससे क्या हो रहा है कि business की वज़ए से जो goods और services की supply है वो आसान हो गई है और लोगों तक जो है दूसर दराज में जहां पे लोग रह रहे हैं वहां तक प्रोडक्ट वो है डिलीवर किया जा रहा है services उनको मिल रही है चाहे वो बैंकिंग की हो चाहे वो कोई product आप जो है goods या services हो दोनों ही आपको आसानी से आपको supply हो जा रहा है because of business और overall बात करें तो social development हो रहा है society का development होता है देखिए business जो भी nature को protect करने के लिए activities हो गई तो उस related activities जो है business organization को perform करनी परती है आनि कि उनको society का development पे भी काम करना परता है यहने कि खाली आप product बनाया जा रहे है और natural resources का use किया जा रहे है और जो है आप profit कमाया जा रहे है ऐसा नहीं है तो यह इंपोर्टेंस से फायदे हैं किसके business के यानि कि अगर आप business करते हैं आप जो है economic activity परफॉर्म करते हैं तो आप जो है लोगों को नौकरी भी दोगे आप नएने product develop करोगे नएने services launch करोगे revenue generation होगा यानि कि income आएगा income आएगा तो economic grow करेगी national income ग्रोग करेगी GDP ग्रोग करेगी standard of living जो है लोगों का वो improve करेगा customer satisfaction होगा customer को जो है सस्ते में product मिलेगा और अच्छे product मिलेगे आप जो है goods और services की supply all over India all over globe पे कर सकते हो और overall society का development भी होता है because of business यहाँ पे जो है आप natural resources का efficiently effectively use भी करते हैं भाई natural resources का ही use करके आप good services को create करते हैं develop करते हैं तो यह importance है business के wish you all the best keep watching